हलो एन वेल्कम टू बॉलिग्राडू स्टूडियोस दोस्तों कीजियफ चैप्टर टू के साथ लोगों के दिलों पर राज करने वाले रौकी भाई लौट आए है सिनेमा गोरों में दस्तक देने के बाद भी फिल्म का बज थमने का नाम नहीं ले रहा उल्टा बढ़ता ही जा रहा है फिल्म का क्रेज लोगों में इस बज के गारड फिल्म एक बार फिर बॉक्स ओफिस पर धुआधार कमाई कर रही है साउथ बेल्ट के साथ ही यस श्टार कीजियफ चैप्टर टू नौर्थ बेल्ट में भी कमाल करने से पीछे नहीं है हिंदी लेंगविज में दर्शुकों को ध्यान में रखते वे इस फिल्म के डारेक्टर प्रशान नील ने बॉलिवुड सुपरस्टार सेंजेदत और रवीना टेंडन को भी फिल्म में शामिल किया जिसका बॉक्स ओफिस पर भरपूर फायदा मिल रहा है रिलीज से पहले ही केज़ेफ 2 एडवांस बुकिंग में बड़े-बड़े एक्टर्स के फिल्मों को पीछे छोड़ चुकी है इसके बाद अब फिल्म ने अपने पहले दिन ही बॉक्स ओफिस पर कमाई के जंडे गाड़े केज़ेफ 2 का ऐसा क्रेस देखते हुए साफ लग रहा है कि फिल्म कमाई के मामले में बड़े-बज़ट की फिल्मों जैसे कि पुष्पा प्रुपल आर को भी बॉक्स ओफिस पर पटकनी देने का कमाल कर सकती है हमने आज इस आर्टिकल में लगाता रिकॉर्ड कायम कर रही यश्की के फिल्मों के सारे रिकॉर्ड की एक लिष्ट तयार की है पहली फिल्म बन गई है रिपोर्ट को मताबिक ये फिल्म एक साथ 4400 से अधिक स्क्रीन्स पर रिलीज की गई यश्य स्टारर इस फिल्म ने एडवांस बुखिंग के मामले में बाहू बली 2 एवेंजरस एंड गेम को पीछे छोड़ दिया है नमबर 2 बंपर ओपनिंग का रिकोड KGF चैप्टर 2 की रिलीज से पहले ही इसके बॉक्स ओफिस कलेक्शन से काफी उमीदे लगाई जारी थी अनुमान था कि फिल्म हिंदी वर्जिन में पहले दिन 50 करोड रुपए की कमाई कर सकता है लेकिन फिल्म 65 करोड की ओपनिंग करके सब की उमीदों पर खड़ी उतरी इसके साथ ही फिल्म ने बाहु बली 2 जो की 41 करोड कलेक्शन कर गई थी लास्ट टाइम वार 53 करोड, ठग्स ओफ इंदुस्तान 52 करोड, ओपनिंग डे की बात करो में पहले इडियन फिल्म है, जिसके टीजर को 250 밀leyन व्यूज मिले थे ट्रियलर को पांचुल रेटावीज में 109,000 व्यूज मिले थे नमबर 5, ग्रीस में हुई रेलीज प्रशान निल के डिरेक्शन में बनी की जिफ चैप्टर टू ग्रीस में रिलीज होने वाली पहली कर्नड फिल्म बन गई है इस फिल्म को वर्ल्ड वाइट 10,000 स्क्रीन्स पर रिलीज किया गया है और इसी के साथ ये पहली कर्नड फिल्म है जिसे आईमेक्स फॉर्मेट पर रिलीज किया गया है तो ये थे फिल्म के नाम चार रिकॉर्ड और देखा जा तो अभी फिल्म को रिलीज हुए सिर्फ और सिर्फ तीन दिन हुए है आगे और भी फिल्म बड़े रिकॉर्ड बना सकती है आपको क्या कहना है इन रिकॉर्ड के बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में अपने अपनी राज शेयर करें तैंक यू सो मच देखते रहें वालिग्राड स्टूडियोज